सुशान सिंग राशपूत की मौत ने हम सब को जिन जोड के रख दिया है, मगर कुछ लोग जो इस चीज में माहिर है, कि कैसे पहला नेरिटिव चलाना है, वो इस तरह से चला रहे हैं, कि हाँ, जिनका दिमाग हम्जोर होता है, वो ये डिप्रेशिम में आते हैं, हाँ, दोस्तों, ये मुहावरा बहुती सटीक बैठता है बॉलिवुड के उपर, क्योंकि कहीं न कहीं, बॉलिवुड भले ही दूर से चमकता धमकता दिखाई देता हो, कि तो जितना आप करीब जाएंगे बॉलिवुड के, आपको पता चलता है, यहां कितना सन्नाटा है, इसकी उमीद करता हूँ, आपने चैनल सबस्क्राइब कर लिया होगा और नहीं किया है, तो कर लीजिए, क्योंकि करते रहेंगे तो आपको मिलता रहेगा नोडिफिकेशन, आज मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, सुसान सिंग राजपूत के खुदकुशी को लेकर, जिस पर कहीं लोगों ने ट्वीट किया है, दोस्तों कहीं न कहीं, कई लोगों के जहन में सुसान सिंग राजपूत की खुदकुशी ने सवाल छोड़ दिया है, आखिर क्यों, आपने ये खुदकुशी क्यों किया, एक व्यक्ति जो अपने फिल्मों के जरिए, लोगों के बीच में एक मैसेज पास करता है दोस्तों सभी जानते है कि सुसांत सिंग राजपूत ने अपने करियर में अपने एक्टिंग के द्वारा नजाने कितने लोगों के दिलों पर राज किया है और हम कभी नहीं भूल सकते हैं उनकी अक्टिंग चाहे वह ची चोरे में हो, चाहे रापता में हो, चाहे एमियस धोनी था अंटोल स्टॉरी हो और कई सारी फिल्मे उन्होंने जो किया वह यादकार के तور पर जाना जाएगा पर दोस्तों कहीं न कहीं जब फिल में हस्तियां कमेंट लिख रहें थैं, ट्मीट रहे थें, पोस्ट डाल हुएं सुसान सिंग राजपूत को लेकर वहीं कहीं न कहीं कहीं लोग इलजाम लगाते हुए नजर आए बॉली विट के उपर वहीं कही न कही वरुन धवन ने लिखा कि मैं तुस्से यार बहुत इंस्पायर हुआ था कही न कही अनुपा मखैर जो उनके साथ धोनी मूवी में काम कर चुके हैं उन्होंने अव्यक्ति के यहां आमिता बच्चन ने तो इतना लंबा ट्वीट लिखा कि पढ़कर ऐसा लेकिन दोस्तों उन्हीं के बीच में कुछ लोग हैं जैसे धीपिका पादिकोर उन्होंने सीधा सीधा एक वीट करकर मीडिया को लतार दिया वहीं कहीं न कहीं कंगना रानावत इस बीच जो 14 ही जादा प्रोएक्टिव रहती है बहुत जादा वोकल रहती है एक बार फिर बॉलीवुड पर उन्होंने इल्जाम लगाया उनके कुछ लास पोस्तों क्लियरली कह रहे हैं कि लोगों को बैक करें कि प्लीज मेरी फिल्में देखो मेरा कोई गॉड़ फादर नहीं है मुझे निकाल दिया जाएगा इस इंड़स्ट्री से अपने इंटर्व्यू में व बॉलीवुड जैसी एक वाहियत फिल्म को सारे वार्ड मिलते है चिछोर्य इस द बेस्ट फिल्में द्थ डिरेकटर उनकी फिल्म को कोई अग्नौलजमेंन्ट नहीं हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए हमें आपके फिल्में नहीं चाहिए लिकित हम खुद करते आप अमारे अग्नॉलजमेंट क्यों नहीं हमें देते हैं? लेकिन शुशान के गलती यही है कि वो उनकी बात मान गया, उन्होंने खाए तुम वर्थलेस हो, वो मान गया. उसने, he didn't remember what his mother told him, उन्होंने कहा कि तुम मारा कुछ नियोंगा, वो मान गया. वो चाहते ही यह है कि वो इतिहास लिखे और यह लिखे कि शुशान कमजोर दिमागा था. कहीं न कहीं एक व्यक्ती जो अगर दुनिया को एक मैसेस देता है, वो सीखाता भी है, वो खुद पर भी लागू करता है, पर कुछ प्रेशर्स ऐसे होते हैं कि उसमें कुछ न कुछ करजाना ही पड़ता है. दोस्तो हाला कि ये राज है कि ये खुदकुशी आखिर क्यों ही है, क्या ये खुद खुशी है या ये खुद से नहीं किसी और की दरा करवाई गई खुदकुशी है. दोस्तों उनके परिवार का कहना है कि या आत्मत्या नहीं है जरूर किसी में उनकी हत्या का साजिश रचा है वहीं कहीं लोगों का कहना है ये पारिवारिक है ये जो एक होता है emotional connection, emotional bond उसके लिए परिवार ऐसा कह रहा है लेकिन दोस्तों ये आने वाले दिनों में जरूर और होने के विज़े से एगो भी जिन्दा रहता है और वो अपने सामने किसी को खड़ा होने नहीं देते ये जो इल्जाम लगता रहता है बॉली वुड पर कहीं न कहीं दोस्तों ये सच नजर आता है हम दोस्तों पहली बाते की तरफ से सच में बहुत तह दिल से मैं उमीद करता हूँ इस वर से प्रातना करता हूँ कि सुसान सिंग राजपूत की आत्मा को शांती मिले और दोस्तों ये भी उमीद है कि अगर ये खुदकुशी है तो मैं रिक्वेश्ट करूँगा सभी लोगों से जो उनको उनके फैन्स है जो उनको सपोर्ट करते हैं जो भी आपके मस्तिस्ट में हो आप दूसरों से अपनी बाते शेयर जरूर करें थैंक यू